हेलो एवरीवन एक वार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर तो फ्रेंट्स जैसा कि आप थमनेल पे देखी चुके हो आज हम फॉल्डी के कुछ इंपोर्टेंट टॉपिक डिसकस करेंगे जो मेली संसद लोगसभा और राज्यसभा के उपर बेस्ट ऒंगे जो आपको आने वाले एक्जाम एच पैसी शिरीमिल दॉरा जो जाने वाले एक्जाम है ज्यक्षी कमिशन एंसाइज एक्षियागिक अपनी फाफिह के जाएक्यश को हम थोड़ाद Crown में डिसक। करेंगे depth में discuss करेंगे ताकि आपको आने औले एक्जाम में ये questions को काफी helpful थावित हो तो फ्रेंट्स आपने questions के short form में notes भी जरूर बना लेने हैं कि reason के time ये questions आपको काफी helpful थावित होंगे तो फ्रेंट्स वीडियो को शुरू करते हैं सबसे बात करते हैं संसद और लोगसबा के वारे में तो आपको पता होगा भारत की जो संसद है वो राष्ट्रपती, राज्यसबा और लोगसबा से मिलकर बनती है अनुछेद 89 में ये बताया गया है क्वेशन काफी इंपोर्टेंट है भारत की संसद किस-किस को मिला कर बनती है राष्टपती, राज्यसबा और लोगसबा को मिला कर भारत की संसद है वो बनती है अर्टिकल 79 में ये बोला गया है ये आपने नौट आन के लेना है अब हम बात करते हैं लोगसबा के वारे में तो लोकसभा के बारे में हम डिटेल में डिसकस करेंगे लोकसभा जो है वो संग्या, संसदिका, निमन और लोकप्रिय सदन है ये आपको पता होना चाहिए लोकसभा जो है वो लोकप्रिय सदन है निमन सदन है ये भी आपको पता होना चाहिए लोगसबा की जो अदिक्तम संख्या है वो 552 हो सकती है ये आपने याद रखना है और जो निरवाचकों की जो आयू होती है वो 18 वर्ष होती है ये भी आपने याद रखना है काफी important question है अब लोगसबा संख्या की जो योग गिताएं होती है उनके बारे भी हम थोड़ा डिट स्थिया की जो योग गिताएं होती है भारत का नागरिक होना चाहिए उसकी आयू 25 वर्ष या इस सदी खोड़ ये आपने याद रखना है लोगसबा स्थिया वर्ष होनी चाहिए वो 25 वर्ष होनी चाहिए ये वो कही बार पूछा गया है और भारत सरकार अथवा किसी नागर पूछा गया है अब बात करते हैं कारेकाल के वारे में तो लोगसबा का जो कारेकाल होता है वो 5 वर्ष का होता है ये भी काफory important है वह दो हजार 2024 में लोगसबा के आम चुनाप होने है ये भी आफकू पता है उसके बद बात करते हैं disease के हमारे में तो this evasion लोगसबा और राज्यसभा के अधिवेशन जो है वो राष्ट्रपती के द्वारा ही बुलाई और स्थागिद किये जाते हैं ये भी आपने याद रखना है कि लोगसभा और राज्यसभा के जो अधिवेशन होते हैं वो किसके द्वारा बुलाई जाते हैं किसके द्वारा स्थागिद क किये जाते हैं तो यह आपको पता होगा ये राष्ट्रपती के द्वारा ही आपको पता होगा लोकसवा दैक्षिट वेश्री ओम बिडला है, शक्तिया कौन कौन सी है लोकसवा के पास यह भी हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, संबीधान संबंधी शक्ति है यह आपको पता होगा, लोकसवा और राश्ट्र पती तता सर्वोश नयालियों के नया धी इसे संसद से सुईक्रित होना अवश्यक है यह आपने याद रखना है अगर प्रेजिडेंट जो है वो संकटिकाल की गोशना करता है तो एक महा के अंदर इसे संसद से सुईक्रित होना जो है अब बात करते हैं सबसे अधिक मतदाता वाला जो लोकशव ँक्षेतर है वो लद्धाक है यह आपने याद रखना है और क्षेत्रफल की दिष्टी से दूसरा सबसे बड़ा लोगसबा क्षेत्र है ये भी आपने याद रखना है ये मंडी है हिमाचल परदीस का जो मंडी संसदी ये क्षेत्र है वो क्षेत्रफल की दिष्टी से दूसरा सबसे बड़ा लोगसबा क्षेत्र है दाख के बाद ये आपने नोड़न के लेना है क्वेशन ये गई बार पूछा गया है उसी दरख शेत्रवल की दिश्टी से सबसे चोटा लोगसबाक शेत्र जो है वो चांदनी चोक है दिल्ली ये भी आपने याद रखना है उसके बाद बात करते हैं अपात काल की गोशना लागू होने पर वीदी दोरा संसद लोगसबा के कारेकाल में बृद्धी कर सकती है जो एक बार में एक वर्स से अधिक नहीं होगी 1976 में लोगसबा का जो कारेकाल था वो दो बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था ये भी आपने याद रखना है कि अपात काल की गोशना लागू होने पर वीदी दोरा संसद लोगसबा के कारेकाल में बृद्धी कर सकती है जो एक बार में एक वर्स से अधिक नहीं होती है लोगसबा अब मुराज्यसबा के में सिर्फ दिवेशन किया वशकता नहीं है काफी important question है आपसे पूछ लेंगा कि धनवीदेग कहां परस्तोत किया जाता है तो धनवीदेग जो है वो केवल सिर्फ लोगसबा में ही परस्तोत किया जाता है ये आपने याद आखना है अब डिसकस करते हैं लोग सब्बमें सदस्यां की जिस संक्या है किस स्टेट में कितनी है ये पता होना चाहिए उत्रपर्देश में सब से ज्यादा असी हैं महराष्टर में 48 हैं अंद्रपर्देश में 25 हैं पश्च्यमंगाल में 42 हैं बिहार में 40 हैं तमिलाडू में 49 जिरात में छबीस निराजस्तान में पच्चिस है, ओड़ इसा में 21, केरल में 20, तेलंगाना में 17, जोर्कने चोड़ा है ये आपने याद रखना है, लोग सबंस्क्षे Ravi में छोड़ा हैं, पंजाब में 13 हैं, चतिज गड़ हैं unm condemnक्षा हैं मेगालिय किया देल है त्रिपुर्ट में दो है अब आपने यादय läuft किस स्टेट में एक-एक सीठ साथ these एक दद्दरावननागर में एक है यजाइं है यह यूटी है यूटी की बात कर रहे हैं केंदर versa pandes के जबकी स्टेट्स में今天 सीट है एक कर्ते हैं संस्यषा . संस्यष्द हर रित्य Aww missed दो इंसर हर किया त Cancerोड्यू moved the हाल ही में न नहीं सणिव्वभवन का भी काम चल रहा है आपको पता होगा भी आपने सोचल मीडिय बगारा भी ए नहीं सणिव्ववन की फोटोज देखिए हो Advanced 6 महेंने से अधिक गंतर नहीं होना चाहिए यह आपने याद रखना है अब बात करते हैं कौन से सत्र होते हैं संसेट के तो बजट सबसे पहले हाता है इस सत्र के दोरान advent to Ireland पारिध की जाता है यह सत्र जो है फरवरी से महीं तक चलता है मानसून सत्र जो है तो जो है ससे सत्र की कार्यवदी है वो शीद कालीन है, सबसे लंबा जो है, वो बजट सतर है, यह आपने याद रखना है अब बात करते हैं संसद की सलस्या की जो समाप्ती होती है, वो कब होती है कोई भी सलस्या संसद की सलस्या से बंचित किया जा सकता है यदि वे बिना किसी सूचना की 60 दिन तक संस्द से अनुपस्तित रहता है तो उसकी संस्द की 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 सं सभा हो अब बात करते हैं राज्य सभा के बारे में डिटेःल में डिसकस करें गे राज्यसभा आपको पता संसदिक है यह ऊच सदन रुश सतन है हउस ऑफ ऐल्डर्स भी से कहा जाता है संखिया जो है अब बात करते हैं समीधान की अनुचिद 80 के नुसार राज्यसभा के स्दस्यां की जो अधिक्तम संक्या है वो 250 हो सकती है परंतु बरतमान में ये संक्या जो है वो 245 है तो राज्यसभा के स्दस्यां की जो अधिक्तम संक्या है वो 250 हो सकती है बारा स्दस्यां जो है वो राष्टरपती द्वारा मनोनित किया जाती है अब लाजे सबा के सदस्या की जो योगिता हैं वो क्या होनी चाहिए विभारत का नागरिक होना चाहिए उसकी आयो 30 वर्स से कम नहीं होनी चाहिए अब यहां से क्वेशन की बार पूछा गया है जैसे लोग सबा में कितनी थी लोग सबा में 25 थी नियूंतुमायू जो कि राजे सबा में जो है वो आपकी 30 है यह आपने नोड़न कर लेना है बे किसी लाब के पद पर नहीं होना चाहिए चुनाब जो होते हैं वो राज्या औ यह नहीं होता है, प्रतियक सबान कर लेते हैं जो सब्कार दोसे उैंट नहीं होता है, इसके अक पर SakIP को चुनाब होता अब बात करते हैं सवापती के बारे में भारत क उपराश्टापती राजीयसाबाँ सब्सक्राइब Под begin सवापती होता है बारत शेयम दहने निर्वांचेदि Willνε awakening करते हैं फश्यम मंम्घाल स्वाबती करते हैं सब्सक्राइब मने मत ज सब्सक्राइब को आपने में याद रखना है राज्यसभा के जो प्रत्म सभपती थे वो शेदी एसवी कृष्णा मूर्ती थे यह आपने नौड़न करेना है राज्यसभा का जो पहली वार गटनल था वो तीन अप्राइल 1952 को किया गया था इसकी पहली वैटक 13 में 1952 को हुई थी यह आपने याद रखना है तो इसी तरह केबल राज्यसभा को ये अधिकार प्राप्त है कैसमिधान के इनुशेण 312 के तहट वे अखिल भारती सेवाओं का स्रिजन कर सके ह। पॉइंट है यह आपने नोडन करेना है कि राज्य सूची के किसी विश्य को राष्ट्री महत्व का गोशित कर सके यह जो राइट है वो राज्य सबस्दस्या जो परधान मंतरी बने थे जैसे इंद्रा गांदी जो थे प्रधान मंतरी बने थे अब बात करते हैं राज्य सबस्दस्यां की जो संक्या है किस स्टेट में कितनी कितनी है आपको बताबा सबसे ज्यादा जो है वो आपकी उत्रपरदीश में 31 है महाराष्ट्र में 19 है आंद्रपरदीश में 11 है तमिलाडू में 18 हैं बिहार में 16 हैं बश्चिमगाल में 16 हैं करनाटिक में 12 हैं बद्रपरदीश में 11 हैं गुजरात में 11 हैं औरिसा में 10 हैं राजस्तान में 10 हैं उसके बाद बात करते हैं केरल में जो हैं वो 9 हैं पंजाब में 7 हैं असाब में 7 हैं इलंगाना में 7 हैं जार प्रियाना में 5 है जम्मु कश्मीर में 4 है यूटी बनदी है आपको पता होगा से माचल परदेश में 3 हर उत्तराखंड में 3 है है नागालेंड में 1 मिजौर लिया में 1 है मनीपूर में 1 है और त्रिपूरा सिक्किम और अनचर प्रदेश और गोबा में वह भी एक है तो आपने मोस्ट इंपोर्टन जो है वह यह याद रखनी है लोगसभा में भी हमने बात की थी कि किस राज्या से कितने सदस्य चुने वह आपने याद रखने हैं मोस्ट इंपोर्टन हैν है यहां से कुष्ण पूछ लिया जाता है कि संग्य क्षेत्र की बात करते हैं तो दिल्ली से दीन जाज्चे स्वास्त से चुने जाते हैं और पंटीचेरी से एक सदस्या करते अब हम वन लाइनर क्वेशन जो है यह जो हमने टॉपिक डिसकस किया इसके उपर आप बन लाइनर क्वेशन वेस्ट है इनको भी डिटेल में डिसकस करते हैं जो है एच्वी पेसी शिमला की एक्जाम में पूछे गए थे पहला प्रशन है कि चार राजियों हिमाचल प्रदी पार्लेमेंट हाउस वाज डिजाइन वाई सर एडवेंट लुटियंस द्वारा किया गया था अंडर दा सुपर वीजन ओफ सर हर्वर्ट वेकर यह भी आपने याद रखना है उसी तरह लोगसबा सचिवालिया कि इसकी अंतरगत आता है यह मिनिस्ट्री ऑफ उसी तरह मनी वीज किस सदन में पेश किया जाता है को शेश्चन काफी इंपोर्टन्त है द्हन गया किसटर के देखण लोगसाबह मेह फ्रस्टुत किया जाता है उसी तरह संसद कीने मिलाकर बनती है यह कुछन स्टार्टिंग में ही डिसकस किया था तो यह राष्टरपती लोगसभा और राजयसभा को मिलाकर बनती है अगला है संसद के दो सतरों के बीचे दिखता अपधी कितने समय के लिए होती है अगला है द अठोर्टी ओफ ऐलिटर ओफ द बॉर्डर्स ऑफ स्टी इन इंडिऐ अरेस्ट भीड तो यह पार्लिमंट के पास शक्ति है कि वो राजय की सीमा का निरधान करेगी पार्लिमंट के पास यह शक्ति है उसी तरह प्रतिजिन संसद की कारिवाई प्रारम होती है किस से होती है वो प्रशनिकाल से होती है question hour से होती है no confidence motion अब इस्वास प्रस्ताव is moved in तो यह आपको पता होगा या अब इस्वास प्रस्ताव जो है वो केवल लोगसावा में ही प्रस्तुत किया जाता है दन विदेग को संसद में किसकी स्वीकृति से प्रस्तुत किया जा सकता है यह राष्टपती की स्वीकृति से प्रस्तुत किया सकता है लोकषबस्ति सद्पर बनने के लिए नियुन्तोमाईयों कितनी अभिश्यक है पच्चीस है बारती संसद आपसिस्ट भ्यख सकती है कब कर सकती है वो हमیशा कर सकती है और लोकषबा में बहुमत के लिए कितनी सीटों की अभ शक्ता होती है तो दो सो बत्तर होगी अगले वर्षे चुनाब हैं आम चुनाब है लोगसभा के किसकी अनुमोदन की मिना ना कोई कर लगा जा सकता है और ना खर्च किया जा सकता है तो वो संसद है यह आपको पता होगा अगला है लोगसभा स्थागित करने की शक्ति जो है वो नीहित है किसमें है वो राष्टपती में है किसी सदन का कोर्म पूरा होने करने के लिए कम से कम कितने स्थाषियों की उपस्तती होनी चाहिए तो कोल स्थाषियों का दस्मा भाग संसद गे स्ट प्रấyुअक ये मंग उते हैं इसके दोरा बुलाए और सागित की जाते हैं यह प्रेजिडेंट ही तुरा पूरnio बोक सवा के तो अवीयोग बिध्य के पास होने से पहले सर्कार का का चलाने जो अगरिम वोट ओ अकाउंट का intim hust Bab discovering कि रूप में मानेता पाने के लिए किसी राजनेतिक दल के कम से कम कितने स्थिया होने नहीं आ रहे हैं तो पच्पन होनी चाहिए यह आपको पता होगा बर्तमान जो लोग्सबा है वो कौन सी है वो अफ दोपहर के बारा से एक दोपहर के एक वज़े तक होता है अगला प्रशन है हूँ होल्स रिकोर्ड ओफ हैविंग पॉल्ड हाइस नंब्र वोड्स पॉर्ट पॉर्ट पॉर्टिंग एक्टर डूल्ग सबा तो यह प्रित्व मुंडे थे यह बात है 2014 और 2014 में लोग सबा जो च कि यह है वर्तमान बता है 238 अा जो हिब रास्ट पती द्वारा मननुद किया या लोग सहबा में लोग स्थाइब्स जेता निश्वाइब्स कि अग्रह इस अगला है वाट इस मीनिमघ रिकॉइट और अज़ राज्य बिदान सबस्थे वनने के लिए तीस बरस जो है वो नियूंतुमाई होनी चाहिए जबकि लोग सबा के लिए 25 होने चाहिए राज्य सबा के सदस्या है वो राज्य विधान सबा के सदस्या द्वारा निर्वाचित होती है राज्य सबा के सदस्या चुने जाते हैं 6 वर्ष की अबदी के लिए बिधान सभा के सदस्य द्वारा राज्य सभा के सदस्यों को चुना जाता है गुप्ट मतदान द्वारा ये भी आपने याद दिखना है राज्य सभा के दिप्तम सदस्यों की संक्या कितनी हो सकती है दो सबचास हो सकती है राजे सबा का स्थाइस सदन होने के कारण इसके एक दियाइस दस्या जो है वो हर दो वर्ष बाद रिटाइर हो जाते है सेवान निर्वित हो जाते है इस वीडियो को लास्ट कुछन है बरतमान में राजे सबा के 10 दस्याओं से गटी था बारा सदस्या जो है वो प्रेजिडेंट नोमिनेट करता है दो सदस्याओं लोगसबा को नोमिनेट करता है प्रेजिडेंट तो फ्रेंट्स आपने कमेंट सेक्शन में जरूर बरताना है कि राजे सबा की हिमाचला परदीश से राजे सबा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं यह आपने कुमेंट सेक्षिन में जुरूर बताना है तो फ्रेंट आज किस वीडियों वैसे तना ही आज हमने संसर्द राज्य सबार लोगसबा के बारे में डिटेल में डिसकस किया जो आपको आने वाले एक्जाम में काफी हल्पूल साबित हो फ्रेंट आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दें तो फ्रेंट अगर आप एच्पी टैट की त्यारी भी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट नहीं है जिसका जो लिंक है मैंने डिस् नियर आपको वीडियो देखने को बिलेंगे अच्पी बी एडिया इन टांस के लेंट जो आपको काफी हल्पो जसा बताँगे अगर आप आपको लगता है किसी कोशन का मैंने अंसर गल्ट बता दिया है तो आपको मेंट सेक्शन में जुज़ूर बताएं या फिर अपनी जुज़ूर शुजशन दे सकते हो तो ये आपने कोमेंट सेक्श में बताना है तो फ्रेंड्स आज किस वीडियो वेसीत दा ही आई होप आपको वीडियो पसंदा होगी तो वीडियो को लाक शेयर रेंट सब्सक्राइब जूरूर कर दें थैंक यू फ्रेंड्स